बिसकार स्वागत है आपका NS News exclusive में महोरें जिता पठारे सरकार के एक कदम से 5000 करोड की होगी अब बज़त 10 रुपे सस्ता होनी जा रहा है पेट्रोल जी हाँ मोदी सरकार एक बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रही है अगर सरकार की है कोशिस सफल रही तो प्रोजेक्ट जो हमारा पेट्रोल है वो 10 रुपे प्रति लिटर सस्ता हो सकता है यही नहीं आपका पेट्रोल पर खर्च 10 फिस्दी कम भी हो जाएगा इस कदम से सरकारी खजाने में 5000 करोड रुपे की बचत होगी भारती एकोनॉमी को 5 ट्रिलियन डॉलर के लक्ष तक पहुचने के लिए यह सबसे बड़ा कदम साबित हो सकता है सरकार देश भर में मिथिनॉल ब्लेंडेट फ्यूल लाने की तैयारी में है इसके लिए बकायदा रो ट्रांसकोर्ट एवं हाइवे मिनिस्टर नितिन गटकरी ने पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को खत लिखा है और उसमें कहा है कि भारतेश भर में मिथिनॉल ब्लेंडेट फ्यूल उपलब्द करवाए सरकार के इस कदम से प्रधुशन में 30 फिजदी तक कमी आ सकती है मेथनॉल की कीमत 20 रुपे प्रती लीटर है इने नॉइल पहले ही मेथनॉल ब्लेंडेट फ्यूल बना रही है इसमें 15 फिजदी मिथनॉल और 25 फिजदी पेट्रोल एकोनोमिक टाइम्स के एक रिपोर्ट ने बताया कि आयोग के इस कदम से वीके सारस्वास इन्होंने आगे बताया था कि M15 पर 16 5000 किलोमेटर ट्रायल रन पूरा कर लिया गया है नीती आयोग ने बताया था कि फ्यूल में 15 फिजदी मिथेन ब्लेंडेड जो यूज़ करते हैं तो उससे 2030 तक 100 अरब डॉलर की बचत हो सकती है ट्रायल के तौर पर पुणे में 15 फिजदी मिथनॉल मिले हुए पेट्रोल से गाड़िया चलाई गई ख़बरों के मुताबिक पुणे में मारूती और घुंड़ी गाड़ियों में मिथनॉल मिला पेट्रोल डाल कर ट्रायल रन किया गया सरकार इस दिशा में जितनी तेजी से काम कर रही है उसे लगता है कि जल्द ही देश भर में पेट्रोल पंपू पर मेथनॉल मिला हुआ अराम से पेट्रोल अपको मिल सकता है फिलहाल पेट्रोल में एथनॉल मिला जाता है लेकिन मेथनॉल के मुकाबले एथनॉल बहुत जादा महेंगा होता है इसके कीमत करीब 40 रुपे प्रती लीटर होती है जबके मेथनॉल की कीमत 20 रुपे प्रती लीटर आती है नहीं बनता वही एथनॉल गन्ने से बनाया जाता है तो मतलब कि इन दोनों का जो आ रहा है जो नया सरकार की नई नीती आई है इससे हमें भेफायदा होगा सरकार को भेफायदा होगा तो हम चाहेंगे कि यह नीती जल्द से जल्द पूरे देश में नागू हो आज के लिए इतना इधा एसे वीडियो की जानकारी के लिए बने रही है और इसने जल्द प्लू जी के साथ थाइंक्यू